Hello students, welcome to Maths and More. आज मैं class 10th के लिए बोर्ड के लिए ट्रिगो का एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन लाया हूँ। जनरली मैं कोशिश ये करता हूँ कि एक क्वेश्चन जो आप लेते हो उस पर कितने क्वेश्चन बन सकते हैं और उसका बेस क्या है, फंडामेंटल क्या है, कैसे क्वेश्चन सॉल्व होगा, इस पर हम ज़्यादा फोकस करते हैं। तो क्वेश्चन दिया है कि if sec theta plus tan theta equal to x, then sec theta की वैल्यू पूछ रहा है कि सेक थीटा की वैल्यू क्या होगी। देखो इन क्वेश्चनों में आपका चार ऑप्शन दिया हुआ है। अब सेक प्लस टेन दिया है एक्स और सेक की वैल्यू पूछ रहा है। देखो कॉन्सेप्ट क्या होता है, जैसे मान लो कि आपको यहाँ 2 नंबर का प्रोडक्ट दिया है a into b equal to 1 आ रहा है, तो b की वैल्यू 1 बाई ए हो जाएगी और a की वैल्यू 1 बाई बी हो गई। ये इस कॉन्सेप्ट पे हम क्वेश्चन को देखेंगे कैसे। जो आइडेंटिटी होती है tan और सेक में होती है कि 1 plus tan square theta equal to होता है sec square theta. 1 plus tan square theta equal to होता है सेक स्क्वायर थीटा। इसको इधर ट्रांसपोज कर दो तो 1 इक्वल टू हो जाएगा आपका sec square theta minus tan square theta, या इसको आप हटा के इधर भी लिख सकते हो इक्वल टू 1। ये आपको समझ में यहाँ पे आ गया होगा। इसके बाद से क्या करना है, इसको a square minus b square से ब्रेक कर देंगे। A square minus b square का आइडेंटिटी होती है ए प्लस बी और ए माइनस बी, मतलब ये ए का पूरा स्क्वायर और बी का, तो ये किसका स्क्वायर आपका है, सेक थीटा का होल स्क्वायर है और ये माइनस आपका tan theta का होल स्क्वायर है। ये वैल्यू 1 है। तो इसमें a square minus b square लगेगा, ये ए होगा ये बी होगा। एक बार दोनों को प्लस करेंगे दोनों को माइनस करेंगे तो ये होगा sec theta plus tan theta, यहाँ आएगा आपका sec theta minus tan theta equal to 1 आ गया। अब इसको आप दो का प्रोडक्ट, इसको ए मानते हो इसको बी मानते हो, तो ए इंटू बी कितना है, ए बी 1 है। तो अब ये निकालना कोई बी तो 1 बाई ए और ये निकालना तो 1 बाई बी। उसी में मान लो आपको सेक प्लस टेन दिया है तो सेक माइनस टेन निकालोगे, sec theta minus tan theta, तो 1 अपान आएगा sec theta plus tan theta. और आप सेक प्लस टेन निकालना है, सेक माइनस टेन दिया है, sec theta plus tan theta ये निकालना है तो 1 अपान आएगा sec theta minus tan theta. पहले इसको आप लोग राइट डाउन कर लो, फिर इस क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहां से देखोगे आपको दिया है सेक प्लस टेन दिया है एक्स, तो सेक माइनस टेन क्या होगा, 1 बाई सेक प्लस टेन, मतलब इसकी वैल्यू जो आ जाएगी ये आ जाएगी 1 बाई एक्स। ये आपको समझ में आना चाहिए क्या आ गई इसकी वैल्यू 1 बाई एक्स आ गई।
ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि सेक प्लस टेन दिया है x, तो सेक माइनस टेन की वैल्यू 1/x आ गई। इसका मतलब क्या हो, यहाँ पे आपका आ गया sec theta minus tan theta. आपको ये ध्यान रखना है कि सेक प्लस टेन, सेक और टेन में ध्यान रखना है कि सेक प्लस टेन दिया है x, तो सेक माइनस टेन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1/x हो गई। कितनी हो गई, 1/x। अब दो इक्वेशन आपको मिल गया, एक इक्वेशन ये हो गया, एक इक्वेशन ये हो गया। इसको मैं मिटा देता हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो। स्क्रीनशॉट लेके मोबाइल में नहीं रखना, उसको कॉपी में जब तक आप राइट डाउन नहीं करोगे अपने आप से तब तक समझ में कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। मैं इसीलिए बेसिक से फंडामेंटल से बताता हूँ, कॉन्सेप्ट का आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। क्वेश्चन कितना भी चेंज करके आता है, MCQ कितना भी चेंज करके आएगा, जो जो इसमें चीज़ पूछेगा वो सारा बता दोगे। तो पहला इसका क्वेश्चन ये बनता है कि सेक प्लस टेन दे के सेक माइनस टेन पूछता है, तो सेक माइनस टेन आपका 1/x, कभी ये 3 दे दिया, 1/3 दे दिया, जो ये वैल्यू दिया होगा उसका रेसिप्रोकल कर दो तो सेक माइनस टेन आ गया। उसके बाद से आपको सेक थीटा पूछ सकता है, टेन थीटा पूछ सकता है, सेक, तो ये पहले हम सेक थीटा निकालते हैं। अब इसमें सेक निकालना हो तो आपको देख रहे हो यहाँ दो इक्वेशन बना आपका, सेक प्लस टेन और सेक माइनस टेन। तो हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे, 1 + 2, दोनों को ऐड करोगे आप लिखोगे sec theta plus tan theta equal to x. ये लिखने की जरूरत नहीं है, मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ, कई बच्चों को समझ में नहीं आता है। Minus tan theta equal to 1/x। अब इसको आप ऐड कर रहे हो यहाँ पे, इससे कट गया, आप ऐसे ही दोनों को ऐड कर दो, टेन से टेन कट जाता, 2 सेक आ जाता, तो यह 2 सेक थीटा इक्वल टू इधर आएगा x plus 1/x। तो सेक थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1/2 x plus 1/x। ये ऑप्शन में दिया है यहाँ पे, ये ऑप्शन ये बी सही है, या इसको सिंप्लीफाई करके भी दे सकता है 1/2, या आ जाता है x square plus 1 upon x। तो यहाँ पे 1/2 x square plus 1 upon x square दिया है, जबकि यहाँ पे आपका x आएगा। तो इस तरह भी आंसर आ सकता है, इस तरह भी आंसर आ सकता है। मेरे ख्याल से ये अच्छी तरह आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये आप लोग राइट डाउन कर लो, फिर इसी में हम बता रहे हैं कि tan theta की वैल्यू कैसे निकालेंगे। अब इसी में एक क्वेश्चन मान लो चेंज कर दिया और यहाँ पे पूछ दिया कि tan theta की वैल्यू बताओ, तो tan theta की वैल्यू निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? tan theta की वैल्यू निकालना हो तो ये हम लिख देंगे यहाँ पे tan theta, और ये आपका tan theta दिया था। अब देखो प्लस करने पे tan cut रहा था, माइनस यदि कर देते हो, 1 माइनस 2 कर देते हो तो साइन चेंज हो जाएगा। यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। तो tan नहीं कटेगा, सेक कटेगा। इस बार क्या कटेगा? सेक कटेगा। और tan tan कितना आ जाएगा? 2 tan theta आ जाएगा। तो यहाँ क्या बचेगा? x minus 1 by x आएगा। तो tan theta कितना हो जाएगा आपका? 1/2 x minus 1 by x। Option में नहीं दिया है तो ये LCM ले सकते हो यहाँ पे 1/2, ये हो जाएगा यहाँ पे x square minus 1 upon x। तो इसमें तब आपका आंसर बी ना हो के आंसर ए हो जाएगा, जब आपका ये पूछेगा tan theta. तो एक ही क्वेश्चन में मैंने दोनों क्वेश्चन बता दिया, सेक की वैल्यू बता दिया और tan की वैल्यू बता दिया। अब जैसे ये सेक और tan पे क्वेश्चन आया हुआ है, जैसे सेक और tan पे आया क्वेश्चन आया हुआ है, उसी तरह ये क्वेश्चन आपका कोसेक और कॉट पे भी आ सकता है। क्या आएगा? कोसेक और कॉट पे। चेंज कर लो इसको, पहले स्क्रीनशॉट ले लो आप। सेम उसमें भी वही कॉन्सेप्ट आएगा। यहाँ पे दे देगा कोसेक थीटा, यहाँ पे दे दिया कॉट थीटा। तो कोसेक प्लस कॉट एक्स दिया है तो यहाँ पे आपको कोसेक भी पूछ सकता है और आपका कॉट। तो यहाँ क्या आएगा, जैसे आपने ये दिखा यहाँ पे cosec theta plus cot theta x है, तो cosec theta minus cot theta लिखोगे यहाँ पे, cosec theta minus cot theta, वो भी 1 बाई एक्स आएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है, जैसे सेक और टेन का जो कॉन्सेप्ट है वही कॉन्सेप्ट आपका कोसेक और कॉट का है। जो वैल्यू सेक की आई है वही वैल्यू आपकी कोसेक की आएगी, जो वैल्यू टेन की आई है वही वैल्यू आपकी कॉट की आएगी। चेक करके देख लो, ये 1 बाई एक्स आया। सेम आपको मान लो यहाँ पे कोसेक थीटा निकालना है, इसको हम पहले प्लस कर देंगे, यहाँ आ जाएगा आपका कोसेक थीटा, यहाँ आ जाएगा आपका कॉट थीटा, और यहाँ आ जाएगा कोसेक थीटा, और ये आपका आ गया कॉट थीटा। अब ये दोनों को क्या कर रहे थे हम, ऐड कर देते हैं। ऐड करेंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा ये कट गया तो आपका आ जाएगा 2 कोसेक थीटा। तो यहाँ से कोसेक थीटा की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ प्लस आ जाएगा, यहाँ प्लस आ जाएगा, तो कोसेक थीटा की वैल्यू आ जाएगी, ये प्लस आ जाएगा। तो इसमें फिर वही x square plus 1 x plus 1 by x b की वैल्यू आ जाएगी। जब आप कोसेक निकालोगे तो बी वाला कॉन्सेप्ट आ जाएगा। और फिर कोसेक के जगह फिर से आपसे ये ले लो स्क्रीनशॉट एक बार फिर से, उसके बाद कॉट थीटा भी पूछ सकता है, यहाँ पे कॉट थीटा भी पूछ सकता है, value of cot theta. Cot में सेम वही जो tan की वैल्यू आई है ये चेंज हो जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, यहाँ पे ये आपका ये वाला पार्ट नहीं कटेगा, यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देंगे ऐड के जगह, फिर ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा तो यहाँ पे फिर वही माइनस आ जाएगा, यहाँ पे यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ पे माइनस आ जाएगा, यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, ये कट गया तो यहाँ पे 2 कॉट थीटा आ जाएगा, तो यहाँ से कॉट थीटा की वैल्यू आ जाएगी, तो कॉट थीटा की वैल्यू आ जाएगी, तो इसमें ऑप्शन ए हो जाएगा, फिर बी नहीं आएगा। तो ये चार क्वेश्चन मैंने बता दिया। इनफैक्ट कोसेक और कॉट दिया तो कोसेक माइनस कॉट भी पूछ सकता है, रेसिप्रोकल होता है एक दूसरे का, और tan और सेक में होता है। तो ये क्वेश्चन पे 4-5 क्वेश्चन बनते हैं और इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आता है। ये मैंने एक्स लेके किया, ये वैल्यू लेके भी देते हैं, कभी 3 डाल दिया, कभी 4 डाल दिया तो 1/4, तो उस कॉन्सेप्ट पे भी क्वेश्चन आ सकता है। तो आप लोग को ये ध्यान रखना है और लिख लिख के प्रैक्टिस करके आप ट्रिक भी याद रख सकते हो कि प्लस आपका यदि ये दिया कोसेक में क्या आ रहा था और कॉट में क्या आ रहा था, उस तरह सेक में आएगा और आपका अब tan में आएगा। तो ये वैल्यू आप लोग को अच्छी तरह से याद होनी चाहिए और ये अच्छी तरह आप क्वेश्चन को कर सकते हो। अब इसी क्वेश्चन में मैंने बताया कि दो क्वेश्चन उसमें बन रहा था सेक और tan पे, दो क्वेश्चन बन रहा था आपका कोसेक और कॉट पे। इसमें एक और क्वेश्चन बन जाता है कि कोसेक प्लस कॉट एक्स दिया होगा तो कोसेक और कॉट ना पूछ के आपको कॉस थीटा पूछ दिया कि कॉस थीटा की वैल्यू बताओ। देखो कॉस थीटा होता क्या है, आप देखोगे कि आपकी कोसेक थीटा मिल गया और कॉट थीटा मिल गया, तो कोसेक को लिख सकते हो 1 बाई साइन थीटा और कॉट को लिख सकते हो cos theta upon sine theta. तो आप किसको किस किससे डिवाइड करोगे तो ये आपका कैंसिल आउट होगा। इस कॉट थीटा को इससे डिवाइड कर देते हो, मैंने कॉट थीटा अपान निकालते हो कोसेक थीटा, तो कॉट की वैल्यू देखो cos theta upon sine theta हो गया और कोसेक हो गया 1 बाई साइन थीटा, साइन से साइन कट गया तो ये आ गया आपका कॉस थीटा। फिर से ध्यान से समझो, इसी कॉन्सेप्ट पे ये क्वेश्चन है, इसी कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन है। आपको ये ध्यान है यहाँ पे कि कोसेक हम निकाल लेते हैं और कॉट निकाल लेते हैं, कोसेक निकालते हैं और कॉट निकाल लेते हैं। तो हमारा जो आंसर है, ये मैंने ऑप्शन चेंज कर दिया है यहाँ पे, तो कॉट थीटा की वैल्यू, कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी। क्या, किसकी वैल्यू आ जाएगी? कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी। यदि आपको यहाँ पे कोसेक प्लस कॉट दिया है तो ये हम निकालेंगे। क्वेश्चन आपका क्या है, if cosec theta plus cot theta x then value of cos theta. क्या निकालना है? कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी है। और जब यहाँ पे सेक और टेन देगा एक्स तो आप वैल्यू ऑफ साइन थीटा पूछेगा। क्या पूछेगा? तब आपको साइन पूछेगा। और कोसेक और कॉट दिया है तो आपको एक्स दिया है तो आपको कॉस थीटा की वैल्यू पूछेगा। तो ये आपको पता है cosec minus cot 1 by x हो जाएगा, अभी पीछे समझाया था। अब ये 1 में से 2 माइनस करोगे तो सेम ये वैल्यू निकाल के ये किसकी वैल्यू आ रही है, ये वैल्यू आपकी आ रही है x square minus 1 by x, ये ध्यान रखा करो। ये वैल्यू आ गई कॉट थीटा की वैल्यू, हमने लिख लिया यहाँ पे कॉट थीटा की वैल्यू आ गई हमारी, कॉट थीटा की वैल्यू आ रही है 1/2 x square minus 1 upon x। अब हमको क्या निकालना है, कोसेक थीटा के वैल्यू। तो कोसेक के लिए मैंने क्या बोला था, कोसेक के लिए दोनों को प्लस कर दिया था, ये प्लस हो जाएंगे, प्लस कर दिया था तो ये कैंसिल हो गया, यहाँ पे कोसेक आ गया था आपका, यहाँ पे कोसेक थीटा, तो ये कोसेक थीटा आ गया यहाँ पे। कोसेक थीटा क्या आया था, ये प्लस हो गया था ये, तो यहाँ प्लस आ जाएगा। तो कोसेक थीटा के वैल्यू क्या आ गई आपकी, प्लस आ गई 1/2 x square plus 1। अब आपको क्या निकालना है, कॉस थीटा। तो कॉस थीटा आपका क्या आ रहा है, कॉस आ रहा है cot theta upon cosec theta, cot theta upon cosec theta. Cot की वैल्यू क्या आ रही है, कॉट की वैल्यू ये आई आपकी 1/2, यहाँ लिख देता हूँ 1/2 x square minus 1 upon x, और इसकी वैल्यू क्या आ रही है, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ कट जाएगा, यहाँ करा देता हूँ। आपको कॉस थीटा निकालना है। कॉस थीटा मैंने बताया कि आप लिख सकते हो इसको कॉट थीटा अपॉन में कोसेक थीटा। कॉट थीटा की वैल्यू ये आई थी 1/2 x square minus 1 upon x upon 1/2 x square plus 1 by x। 1/2 से 1/2 का एक्स एक्स कट गया, तो ये आंसर आपका क्या आएगा कॉस थीटा की x square minus 1 upon x square plus 1। तो ये आ गया आपका कॉस थीटा की वैल्यू आएगी। इसी क्वेश्चन में मैं चेंज कर दूं, इसी क्वेश्चन में मैं चेंज कर दूं, क्या चेंज करना है कि कोसेक और कॉट की जगह, पहले ये क्वेश्चन आप लोग करो, इसमें आंसर आपका ए आ गया x square minus 1 by x square plus 1। ये आपको ध्यान रखना है। ये वैल्यू को आप लोग लिख लिख के प्रैक्टिस कर लोगे, इसमें 6 7 8 क्वेश्चन बन जाते हैं, एक ही कॉन्सेप्ट को ये क्वेश्चन सारे हैं। तो एक जगह इस कॉन्सेप्ट को आप लिख लोगे तो कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसको अच्छी तरह से कर सकते हो। दिया गया आपका जब कोसेक और कॉट में दिया होगा तो पहले मैंने बोला था कोसेक और कॉट दिया होगा तो कोसेक पूछेगा, कॉट पूछेगा, और कोसेक और कॉट पे कॉस भी पूछ सकता है। उसी तरह मैंने बोला था सेक और टेन पे, जो सेक टी थीटा यहाँ पे हो जाए, यहाँ पे हो जाए सेक थीटा, क्वेश्चन चेंज कर दिया मैंने, और यहाँ पे हो गया टेन थीटा और एक्स दिया है, तब आपसे ये पूछेगा साइन थीटा। क्या पूछेगा, साइन थीटा। तो साइन थीटा में वैल्यू सेम वैसे ही आएगी, सेम वैल्यू यही आएगी आपकी। जब ये क्वेश्चन दिया होगा तो साइन थीटा की वैल्यू भी आप देखोगे क्या आएगा आपको, टेन और ये आ गया। तो मैंने बताया था कि ये टेन सेक थीटा निकाल दिया आपने और फिर आपने टेन थीटा निकाल दिया, तो सेक थीटा Tan theta upon sec theta, जो tan theta की वैल्यू आएगी अपॉन सेक थीटा से क्या करो, डिवाइड कर दो। tan कितना होता है, sine theta upon cos theta, और ये हो गया 1 बाई कॉस थीटा, कॉस से कॉस कट गया, आ गया साइन थीटा। तो वैल्यू वही निकालनी है, सेक और tan की वैल्यू आपको फिर से निकालनी पड़ेगी। सेक और tan की वैल्यू निकाल को सेक tan को सेक से डिवाइड कर दोगे, साइन थीटा की वैल्यू आएगी और ये सेम ही वैल्यू आएगी, क्योंकि tan की वैल्यू भी सेम उसी तरह आ रही थी जैसे, या सेक की वैल्यू यही आएगी जो हमने tan और इसमें करेंगे, चेंज कर देंगे, इसको चेंज करेंगे, इसको चेंज करेंगे, ये सारा चेंज हो जाएगा, ये सारा चेंज हो जाएगा। फिर चेंज करके आप ऐसे निकालोगे जैसे पहले निकाला है, आप लोग निकाल रखे हो, देख लेना। सेक की वैल्यू निकाला, tan की वैल्यू निकाला, दोनों वैल्यू क्या करो, डिवाइड कर दो, तो सेम वैल्यू आपकी ये साइन थीटा की वैल्यू भी यही आ जाएगी, x square minus 1 upon x square plus 1। तो ये आप लोग को ध्यान रखना है, दोनों वैल्यू सेम आएगी। क्वेश्चन यहाँ पे चेंज होगा, सेक प्लस tan दिया होगा तो आपको साइन पूछेगा, और कोसेक प्लस कॉट दिया होगा तो आपको क्या पूछेगा, कॉस पूछेगा। तो इसी में देखो मैंने कितने क्वेश्चन बता दिए, कॉन्सेप्ट एक ही रहा कि दो नंबर का प्रोडक्ट है तो 1 दिया है तो एक दूसरे के रेसिप्रोकल हो जाएंगे। आइडेंटिटी लगी आपकी 1 plus tan square theta sec square theta वाली आइडेंटिटी लगी है, और 1 plus cot square theta cosec square theta वाली आइडेंटिटी लगी है। उसी से ट्रांसपोज करके a square minus b square से उस समझाया था बेसिक पहले, उस बेसिक को समझने के बाद ये आप इस तरह से 7-8 क्वेश्चन इसमें बनते हैं। एक ही जगह आप 7-8 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो एक ही कॉन्सेप्ट में। तो इस तरह आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको 40 आउट ऑफ 40 100% मैथ्स में आ जाएगा कि कोई भी आप क्वेश्चन एक करते हो तो उसके आसपास कितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं उस क्वेश्चन को आप करने की पहले प्रैक्टिस करो। तो आपको यदि क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दो और Maths N More पे पहली बार हो उसको सब्सक्राइब कर दो, और कमेंट जरूर करके आप लोग बताया करो। कमेंट करोगे उसी हिसाब से हम क्वेश्चंस डालते रहेंगे, कोई क्वेश्चंस भी कमेंट में आप पूछ सकते हो। और टेलीग्राम पे मेरा चैनल है मैथ्स एंड के नाम से, आपके Maths Point के नाम से, उसको भी आप जाके वहाँ पे ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक उसका है। और मेरा ऐप भी है क्लास प्लस पे Maths N More के नाम से, चैनल जैसे Maths N More के नाम से, ऐप भी Maths N More के नाम से, उसको भी डाउनलोड कर सकते हो। Okay, all the best, thanks.